Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज जो मैंने क्वेश्चन लिया है वो फ़ैन से लिया है। तो फ़ैन में मैं आपको बताऊंगा कि जो फ़ैन में मेन डैम्पर लगे रहते हैं तो उसकी वजह से कितना पावर consumption होता है, और यदि आप उस फ़ैन में जो डैम्पर लगा हुआ है उसे हटा देते हैं तो आप, आप जो है कितने पावर की जो है सेविंग कर सकते हैं। तो आइए आते हैं सीधे क्वेश्चन पर। As per the drawing, while doing an air balance check on the system, the damper on the main duct and all the system's dampers had to be partially closed to reduce airflow to the design values. Energy auditor has recommended that fan power can be saved by fully opening the main damper and reducing the fan speed by changing the fan pulley diameter. The following initial conditions were measured on the main <coughs> air supply system. Air volume flow rate. Air volume flow rate 68,400 meter cube per hour. Fan differential static pressure 112 mmWC. Pressure difference across damper 17 mmWC. Motor input power 26.8 kilowatt. Uh, supply, uh, supply fan speed 600 RPM. Motor speed fourteen, uh, 1460 RPM. Motor pulley diameter 230 millimeters, fan pulley diameter 560 millimeters. Calculate A. The annual energy savings considering 6000 hours of operation per year. B. The new fan pulley diameter. Okay. तो आ, क्वेश्चन के लिए जो ड्राइंग है, जैसे कि इसे यहाँ पर दिया गया है एज पर द ड्राइंग, तो आप क्वेश्चन का ड्राइंग पहले समझ लीजिए, इससे आपको क्वेश्चन भी समझ में आ जाएगा। तो ये एज पर द क्वेश्चन ये फ़ैन है, फ़ैन से डायरेक्ट कपल ये जो फ़ैन का पुल्ली है वो दिखाया हुआ है, और ये जो पुल्ली है, पुल्ली जो है बेल्ट ड्रिवन है, और ये जो है ये इसका मोटर है, ठीक है। तो हमको जो है जो फ़ैन है, फ़ैन का जो पुल्ली है आ, वो फाइंड आउट करना है कि अगर डैम्पर निकालते हैं और पुल्ली का डायमीटर चेंज होता है तो फ़ैन का जो नया पुल्ली का डायमीटर होगा वो क्या होगा, वो अपने को फाइंड आउट करना है। सेकंड अपने को ये फाइंड आउट करना है कि ये जो फ़ैन में मेन डैम्पर दिया हुआ है, इस डैम्पर को जब हम हटा देते हैं तो हम जो है कितने पावर की जो है सेविंग कर रहे हैं, वो हमको जो है कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो ये फ़ैन है, फ़ैन से ये आउटलेट डक्ट है जिससे ये मेन डैम्पर लगा हुआ है, और इस आउटलेट डक्ट, डक्ट से तीन और डक्ट निकले हुए हैं जिसमें सभी में इंडिविजुअल जो है डैम्पर्स लगे हुए हैं, और ये सारे जो है इंडिविजुअली डक्ट जो है अलग-अलग प्रोसेस के लिए जो है एयर सप्लाई कर रहे हैं। ओके, तो आपको ये डायग्राम समझ में आ गया होगा। तो आइए आते हैं सॉल्यूशन पर।
तो फ़ैन का फ्लो रेट, पहले तो फ़ैन का फ्लो रेट देख लेते हैं, ठीक है। तो आपने क्वेश्चन में देखा है फ़ैन का जो फ्लो रेट कितना दिया हुआ है, sixty eight thousand four hundred metre cube per hour, okay. तो आप क्वेश्चन में भी ये देख लीजिए, यहाँ पर जो फ़ैन का जो फ्लो रेट है वो कितना है, sixty eight thousand four hundred hundred metre cube per hour, okay. तो ये हमारा फ़ैन का फ्लो रेट हो गया। और आवर को अपने को क्या करना है, सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि हमको जो यहाँ पर फ्लो लेना है वो मीटर क्यूब पर सेकंड में लेना है, ठीक है, ओके। तो divide by thirty six thousand thirty six hundred हो जाएगा, क्योंकि एक आवर में थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड होते हैं, तो थर्टी सिक्स हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो ये जो सॉल्व होकर आ जाएगा उन्नीस मीटर क्यूब पर सेकंड आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम जो है फ्लो को मीटर क्यूब पर सेकंड में कन्वर्ट कर सकते हैं, ओके। अब जो है फ़ैन का जो है पावर फाइंड आउट कर लेते हैं। तो इनिशियल कंडीशन में, यानी कि जब फ़ैन में डैम्पर लगा हुआ है तो उस समय पावर कितना कंज्यूम कर रहा है वो फाइंड आउट कर लेते हैं। तो theoretical air power in initial condition, initial condition है कि जब फ़ैन में डैम्पर लगा हुआ है, ठीक है, ओके। तो पी एफ वन यानी कि फ़ैन का इनिशियल पावर एफ वन, तो पावर का, फ़ैन का पावर का फॉर्मूला होता है flow rate into differential pressure divide by one zero two, ठीक है। तो फ़ैन का फ्लो रेट कितना निकला है, फ़ैन का फ्लो रेट निकला है उन्नीस निकला है, तो उन्नीस हम यहाँ पर वैल्यू को पुट कर देंगे इनटू डिफरेंशियल प्रेशर, ठीक है। आप क्वेश्चन में देख सकते हैं कि फ़ैन का डिफरेंशियल प्रेशर कितना है। फ़ैन का जो फ़ैन स्टैट डिफरेंशियल स्टैटिक प्रेशर, जो फ़ैन का स्टैटिक डिफरेंशियल प्रेशर है वो है one one two M M W C. तो आपको यहाँ पर सेम जो वैल्यू है वन वन टू यहाँ पर पुट कर देनी है, divide by one zero two as per the formula. आपको ये फार्मूला में ये जो सारे वैल्यू है उसको बिठाने बिठाने के समय ये ध्यान में रखना है कि जो फ्लो रेट रहेगा वो मीटर क्यूब पर सेकंड में रहेगा और जो डिफरेंशियल प्रेशर है वो हमेशा आपको एम एम डब्ल्यू सी में ही लेना है, तभी आपका आंसर जो है सही आएगा, ओके। तो जब इसे सॉल्व करेंगे तो सोल्यूशन, तब जब तो जब इसे सॉल्व कर लेंगे तो आएगा यहाँ पर जो पावर का वैल्यू है twenty point eight six kilowatt, ये पावर का वैल्यू आएगा, ठीक है। यानी कि फ़ैन जो है जब डैम्पर लगा है तो इनिशियली twenty point eight six kilowatt power का कंजम्पशन कर रहा है, ठीक है। अब जब फ़ैन में हमने डैम्पर निकाल दिया उस कंडीशन में कितना पावर लेगा, तो उस कंडीशन में पी एफ टू यानी कि जब डैम्पर निकाल दिया है उस कंडीशन में पावर लेगा 19 जो कि फ्लो रेट है इनटू डिफरेंशियल प्रेशर। अब यहाँ पर डिफरेंशियल प्रेशर में थोड़ा कैलकुलेशन हो जाएगा, यहाँ पर डिफरेंशियल प्रेशर जो है थोड़ा कम हो जाएगा पहले से, क्योंकि यहाँ पर हमने जो है डैम्पर निकाल दिया है। ये जो 112 था ये डैम्पर के साथ प्रेशर था, अब हमने डैम्पर निकाल दिया है तो डैम्पर निकालने के बाद जो है यहाँ पर 112 माइनस सेवनटीन हो जाएगा। ये जो 17 था, ये जो 17 है ये डैम्पर का प्रेशर है, सॉरी ये डैम्पर का डैम्पर का जो आ, आ, कहना चाहिए डैम्पर का <clears throat> बोथ साइड यानी कि इनलेट साइड सॉरी यानी कि डैम्पर का आप कह सकते हैं लेफ़्ट साइड और राइट साइड दोनों दोनों तरफ जब हम जब प्रेशर डिफरेंस लेंगे ये उसका वैल्यू है, ठीक है, सेवनटीन। तो ये जो इनिशियल में जो डिफरेंशियल प्रेशर था वन वन टू ये डैम्पर के साथ था, ठीक है, यानी कि इसमें जो सत्रह एम एम डब्ल्यू सी जो डैम्प अक्रॉस डैम्पर का जो अक्रॉस डैम्पर का जो डिफरेंशियल प्रेशर है वो इसमें ऑलरेडी एडेड था, ठीक है। अब यहाँ पर डैम्पर नहीं है तो ये वन वन टू से हमको जो ये जो सेवनटीन है उसे जो है माइनस करना पड़ेगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पर यह जो है माइनस हुआ है, ओके। तो जब इसे सॉल्व करेंगे तो ये आएगा सेवनटीन पॉइंट सेवन किलोवाट। तो डैम्पर हटने पर जो पावर consumption है वो कम होकर के आ गया सेवनटीन पॉइंट सेवन किलोवाट, ठीक है, ओके। अब motor input power when damper is fully open, इसका मतलब ये है कि जब twenty point eight six kilowatt जब फ़ैन का फ़ैन का जब पावर consumption था तब हमने मोटर कितना का लगाया था, हमने मोटर लगाया था, आप क्वेश्चन में देख सकते हैं, हमने उस समय मोटर लगाया था, मोटर इनपुट पावर था twenty six point eight kilowatt, ये इनिशियल कंडीशन की बात हो रही है। लेकिन अब जो है कंडीशन चेंज हो गई है। अब कंडीशन चेंज होकर के क्या आ गया है कि कि जो कि जो फ़ैन है वो उसका पावर consumption कितना है, वो है सेवनटीन पॉइंट सेवन किलोवाट। तो उसके लिए अब मोटर का रेटिंग क्या होगा, तो आइए पहले देख लेते हैं। तो इसका सीधा सिंपल सा ट्रिक है कि मोटर का इनिशियल की मोटर का फाइनल कंडीशन का जो पावर है और इनिशियल कंडीशन का जो पावर है, इन दोनों का अलग रेशियो यहाँ पर ले लेते हैं। और यहाँ पर जो फ़ैन है, फ़ैन का जो फाइनल कंडीशन का जो पावर है और इनिशियल कंडीशन का पावर है उसे जो है एक तरफ ले लेते हैं और इसे जो है इस तरीके से रेशियो में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है, ओके। तो अब इसे जब हम सॉल्व करेंगे यानी कि जब मोटर का फाइनल पावर निकालेंगे तो P M two equal to P M one into P F two by divide by P F one हो जाएगा। अब इसमें वैल्यू पुट करते हैं, ओके। तो पी एम टू क्या आ जाएगा, यानी कि मोटर का फाइनल पावर रेटिंग क्या आ जाएगा, twenty six point eight into seventeen point seven divide by twenty point eight six ये हो जाएगा। और जब इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा twenty two point seven kilowatt, यानी कि पहले जो मोटर है वो कितना किलोवाट consumption ले रहा था, twenty six point eight kilowatt का consumption ले रहा था, और अभी यह घट करके हो गया है twenty two point seven kilowatt, okay okay. अब अपने को as per the question energy saving जो है वो फाइंड आउट करना है, ठीक है। आप क्वेश्चन में देख सकते हैं कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, तो आप क्वेश्चन देख लीजिए कि इसमें पूछा गया है एनुअल एनर्जी सेविंग जो है वो फाइंड आउट करना है अगर ऑपरेशनल आवर जो है सिक्स थाउजेंड आवर्स है तो, ठीक है। तो यहाँ पर एनर्जी सेविंग्स इन एनुअल क्या हो जाएगा, power reduction into operational hours. तो पावर कितना रिडक्शन, रिडक्शन हुआ है, पहले था ट्वेंटी सिक्स पॉइंट एट और अब जो है माइनस, अब जो और अब जो है कितना हो गया है ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन हो गया है। तो कितना माइनस हुआ वो इंटू जो ऑपरेशनल आवर है वो ले लेंगे सिक्स थाउजेंड। तो जब इसे जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा twenty four thousand six hundred kilowatt hour, यानी कि इतना एनर्जी जो है हम जो है अभी जो है सेव कर रहे हैं डैम्पर निकालने के बाद में। लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन में ऐसा भी आता है कि अगर इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन सात रुपये है या कभी कह देगा दस रुपये है तो हम कितने रुपए की सेविंग कर रहे हैं, तो उसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। उसमें आपको जो ये किलोवाट आवर है उसमें आपको जो भी इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन एज़ पर यूनिट दिया रहेगा, पर यूनिट दिया रहेगा, उसे जो है इसमें मल्टीप्लाई कर लेना है। तो इस तरीके से जो है आप जो है in terms of money electricity consumption electricity consumption में जो सेविंग है उसे आप जो है दिखा सकते हैं। ओके, <clears throat> अब बात करते हैं अपने को जो है फ़ैन का pulley diameter निकालना है, ठीक है। तो फ़ैन का pulley diameter निकालने के लिए पहले तो अपने को ये पता रहना चाहिए कि फ़ैन का नया स्पीड क्या होगा, वो पता रहना चाहिए। उसके बाद ही हम जो है फ़ैन का pulley diameter निकाल सकते हैं। तो आइए पहले फाइंड आउट करते हैं फ़ैन का नया स्पीड क्या होगा। Fan pulley diameter for reduction in speed, यानी कि जब हम फ़ैन का नया स्पीड निकाल लेंगे तो फ़ैन का pulley diameter भी निकल जाएगा। तो पहले हम जो है फ़ैन का नया स्पीड यानी कि आरपीएम में निकाल लेंगे। ओके, तो P one by P two equal to होता है N one by N two का होल स्क्वायर, ये होता है एफिनिटी एफिनिटी लॉ। यहाँ पर P जो है, P जो है इन P वन, P या आप कह सकते हैं P1 जो है इनिशियल प्रेशर है और जो P2 है वो फाइनल प्रेशर है, और N1 N2 जो है इनिशियल आरपीएम और फाइनल आरपीएम है, ठीक है। तो जब हम इसे सॉल्व कर लेंगे इधर, तो इधर आ जाएगा N one by N two equal to हो जाएगा P one by P two, P, P one by P two under root हो जाएगा, ठीक है। ओके, तो एन टू इक्वल टू हो जाएगा N one into P two by P one का अंडर रूट हो जाएगा, ठीक है। इनिशियल जो आरपीएम है फ़ैन का वो कितना है, छः छः सौ आर पी एम है, ठीक है। ओके, आप क्वेश्चन में देख लीजिए, जो सप्लाई फ़ैन का स्पीड है वो कितना है, छः सौ आर पी एम है, ठीक है। तो छः सौ आर पी एम इंटू जो प्रेशर आया था, प्रेशर मैंने यहाँ लिखा भी है one one two, one one two minus seventeen, जब डैम्पर हटा दिए तो जो प्रेशर आया वो कितना है, ninety five M M W C आया, तो इसलिए यहाँ पर हो जाएगा ninety five divide by one one two, one one two यानी कि जो इनिशियल, इनिशियल जो प्रेशर डिफरेंस था वो, तो वो था वन वन टू। अब जब इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा यहाँ पर five five three R P M, यानी कि जो फ़ैन का जो नया स्पीड हो जाएगा five five three R P M हो जाएगा, ठीक है। ओके, अब जब, अब जब आरपीएम निकल गया फ़ैन का, तो अब जो है pulley diameter भी निकाल सकते हैं। तो नया pulley diameter क्या हो जाएगा, आप फार्मूला जानते ही हैं, D two by D one equal to होता है N one by N two. तो डी टू निकालना है मतलब कि नया pulley diameter, ठीक है। तो एन वन कितना था अपना 600 डिवाइड बाई नया जो आरपीएम आया वो आया फाइव फाइव थ्री, फाइव फाइव थ्री इंटू जो डी वन है, यानी कि जो फ़ैन का इनिशियल pulley diameter है वो कितना है, 560 है। आप क्वेश्चन में देख सकते हैं, क्वेश्चन में आप देख लीजिए जो फ़ैन का pulley diameter है वो कितना है, 560 है। तो वही मैंने यहाँ रखा है 560। और जब इसे सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करने पर जो फ़ैन का नया pulley diameter आता है वो आता है 608 एम एम, ठीक है। तो <clears throat> इस तरीके से जो फ़ैन का जो डायमीटर है वो पहले से थोड़ा बढ़ जाता है। पहले था 560, जो बढ़ करके हो जाता है 608 एम एम, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो वीडियो है वो, आ, वो एंड हो जाता है, है ना। और आप हमारा जो क्वेश्चन है वो भी सॉल्व हो जाता है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए thank you, thank you very much.